हेलो गाइस, मैं कुलदीप आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने स्टडी चैनल UP Exam में। और आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपने क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ को। तो अगर आप ये हमारा छठवां या सातवां वीडियो होने वाला है, अगर आपने अभी तक ये पुराने वीडियोस को नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन में जाके और नीचे प्लेलिस्ट में जाके भी बाकी के वीडियोस को आप देख सकते हैं। और हमारे 140 क्वेश्चन होते ही हम फिर एक हिंदी का वीडियो आपको डालेंगे जिसमें पूरे 60 क्वेश्चन होंगे जो उन्हीं छः टॉपिक्स पे होंगे जो आपके आरओ के पेपर टू में काम आते हैं। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। और क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इसको सही मिलान करना है कि ये मेले हैं और ये इनका आयोजन स्थल है, तो कौन सा मेला कहाँ पर लगता है ये देखना है। तो जैसा कि यहाँ हमें मालूम है कि भाई नौचंदी मेला जो है, नौचंदी मेला हमारा मेरठ में होता है, ठीक है। और देवा जो है, देवा शरीफ जो है वो बाराबंकी में होता है, ठीक है। और बटेश्वर मेला हमारा आगरा में लगता है। तो बचा हरिदास जयंती, तो ये हमारा हो जाएगा वृंदावन में। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा तीन एक चार दो, यानी ऑप्शन डी, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि ये भी यहाँ पे नंबर डालना भूल गया हूँ, सॉरी गाइस, नंबर मिसप्रिंट है यहाँ पे, लेकिन ठीक है कोई दिक्कत नहीं। चलते हैं कि ये जनपद हैं और ये मुख्यालय हैं। क्या देखना है यहाँ पे कि कौन सा जनपद किस मुख्यालय के अंतर्गत आता है। तो गौतम बुद्ध नगर है, ये हमारा आता है नोएडा में, ठीक है। ज्योतिबा फूले नगर हमारा आता है अमरोहा, संत कबीर नगर हमारा आता है खलीलाबाद, और सिद्धार्थ नगर, ठीक है, सॉरी ये गौतम बुद्ध नगर नोएडा था, नौगढ़ पे हो गया ये नौगढ़, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा इसका टू, ठीक है, वन थर्टी टू का सी हो जाएगा, चार एक दो तीन, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना लागू की गई थी, ठीक है। इसका प्रारंभ उत्तर प्रदेश में हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। यानी कि किसान मित्र योजना जो है ये किसानों को कई तरह की जानकारियाँ उपलब्ध कराने के लिए प्रत्येक पंचायत में किसान मित्र रखे जाने से रिलेटेड थी, ठीक है। जहाँ पे एक कोई कृषि स्नातक या फिर इंटर भी हो तो, लेकिन कृषि से होना चाहिए था, उसकी जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए थी, ठीक है। और ये है चालू किया गया था, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, सॉरी गाइस, कि उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड स्थापना किस वर्ष में हुई थी। तो ये हमारा हुआ था उन्नीस सौ साठ में, तो उत्तर प्रदेश में खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना 1960 में हुई थी और इसका जो काम था वो था कि जो भी प्रदेश में खादी ग्रामोद्योग का जो भी काम होता था यह है खादी ग्रामोद्योग बोर्ड द्वारा किया जाता था, ठीक है। और इसका जो मेन काम था, जो उद्देश्य था, वह क्या था कि ग्रामीण क्षेत्रों में जो छोटे-छोटे उद्योग होते हैं उनमें कम पूंजी निवेश के उद्योगों को स्थापित करना और अधिक से अधिक रोजगार को, रोजगार का सृजन करना इसका मेन काम था, ठीक है, ताकि ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत किया जा सके। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि ये भी सूची है कि ये हमको सही मिलान करना है। देखते हैं क्या है, औद्योगिक संस्थान है और नगर दिए हुए हैं, ठीक है। तो इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज़ ये कहाँ पर स्थित है? ये हमारा रायबरेली में स्थित है, ठीक है। ट्रांसफार्मर फैक्ट्री ये हमारा झांसी में है। कृत्रिम अंग निर्माण केंद्र ये सबको मालूम होगा कि ये कानपुर में है। उर्वरक कारखाना फूलपुर, फूलपुर कहाँ है? इलाहाबाद, सॉरी जिसे हम प्रयागराज भी कहते हैं, वहाँ पर है। तो हमारा ऑप्शन क्या सही हो जाएगा? हमारा हो जाएगा ये 135 का सी हो जाएगा, 2 3 1 4, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि दादरी, चुनार, चुर्क तथा डाला सभी कारखाने हैं जो उत्पादित करते हैं क्या? सीमेंट, चीनी, कागज, उर्वरक। तो ये सारे जो कार जो जगहें हैं, ये सभी जो कारखाने ये हमारा सीमेंट का उत्पादन करते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे चीनी की। चीनी कहाँ कहाँ पे होती है? चीनी मेरठ, ठीक है, बरेली और फैजाबाद, ठीक है। कागज जो निर्माण है ये हमारा होता है मुजफ्फरनगर, मेरठ और गाजियाबाद में। उर्वरक कहाँ होते हैं? उर्वरक हमारा है गोरखपुर, फूलपुर, यही जो अभी हमने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया था, फूलपुर इलाहाबाद वाला, और बरेली, ठीक है गाइस। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि ढोला लोकप्रिय है, ढोला लोकगीत लोकप्रिय है आगरा मेरठ में, इलाहाबाद कानपुर में, गोरखपुर जौनपुर में, लखनऊ सहारनपुर में। अब देखते हैं कि जो ढोला है, ढोला और एक और लोकगीत होता है रागिनी, ये जो इसका जो प्रचलन है यह पश्चिमी क्षेत्रों में ज़्यादा होता है, पश्चिमी क्षेत्र में होता है। तो पश्चिमी क्षेत्र के हिसाब से आपको उसको चूज़ करना है। तो इलाहाबाद कानपुर तो नहीं होगा, लखनऊ सहारनपुर भी नहीं होगा, गोरखपुर जौनपुर पूर्वी में आ जाता है, तो आगरा हमारा बचा तो हमारा आगरा और मेरठ हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि बीस बीसवीं पशुधन गणना के आधार पर देश में कुल कितनी पशुधन आबादी थी? ठीक है, तो ये आबादी थी 535.78 मिलियन। ठीक है, तो जो मत्स्य पालन है, मत्स्य पालन, ठीक है, पशुधन और डेयरी मंत्रालय, जो ये मंत्रालय हैं, इन्होंने बीसवीं रिपोर्ट जारी की थी और उसमें 2018 के अनुसार इतनी जो है पशुधन आबादी थी, जो कि 2012 की तुलना में, इससे पहले कब हुई थी, 2012 में हुई थी, उसकी तुलना में 4.6% की वृद्धि हुई थी। ठीक है, और देश में जो कुल मवेशी हैं उनमें 0.8% की वृद्धि हुई थी। ठीक, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि पशुधन संख्या 2012 की तुलना में 2019 में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ठीक है, तो ऑप्शन देखते हैं क्या क्या है। ठीक है, ये है हमारा ऑप्शन ए 5.63%। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि बीसवीं पशुधन गणना रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत में भैंसों की कुल संख्या है। ठीक है, ये कितनी है, ये है 109.85 मिलियन। ठीक है, ये तो हो गई भैंसों की। ठीक है, अब अगर बात करें हम गाय की, तो गाय की कितनी है, 192.49 मिलियन। ठीक है, फिर करते हैं भेड़, भेड़ की कितनी है, भेड़ की है 74.26। फिर आता है एक और जानवर जिसे कहते हैं हम क्या, बकरी। ठीक है, इसका कितना है, ये है 148.88 मिलियन। ठीक है गाइस, तो आज के लिए इतना ही, और हमारा एक सेट कंप्लीट हो चुका है और इसी के साथ हम आगे के सेट को भी कंप्लीट करते रहेंगे। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ चलते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you guys, bye bye.